नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। तो दोस्तों, reet का एक टॉपिक लेकर आया हूँ, Prithvi ki gatiyan. तो दोस्तों, इस वीडियो में सिर्फ ओनली top 10 question जानेंगे जो अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण है मेरे तरीके से। तो इन 10 प्रश्नों को बिल्कुल मन लगाकर देखिएगा। और बात करते हैं पहले प्रश्न की। पहला प्रश्न है, पृथ्वी की कितनी गतियां होती है? ऑप्शन है 1, 2, 3 या 4। तो इसका सही उत्तर होगा पृथ्वी की 2 गतियां हैं। तो दोस्तों यही जान लेते हैं पृथ्वी की 2 गतियां कौन सी हैं। तो दोस्तों एक पृथ्वी की गति है घूर्णन गति, जिसे परिभ्रमण गति भी कहते हैं और जिसे दैनिक गति भी कहते हैं। घूर्णन गति के दो नाम हैं, एक है परि-, परिभ्रमण गति और एक दैनिक गति। और पृथ्वी की दूसरी गति है परिक्रमण गति, और जिसे कहते हैं वार्षिक गति भी कहते हैं। पृथ्वी की कुल मिला के 2 गतियां हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा। दूसरा प्रश्न है, निम्न में से पृथ्वी की घूर्णन गति का प्रभाव नहीं है। तो दोस्तों आपको बताना है कि पृथ्वी की घूर्णन गति है जिसका प्रभाव नहीं है, यानी इसमें से 4 ऑप्शन में से 3 तो घूर्णन गति के ही प्रभाव है, लेकिन एक ऑप्शन है जो घूर्णन गति का प्रभाव नहीं है बल्कि परिक्रमण गति का है। तो ऑप्शन देखते हैं। पहला ऑप्शन है दिन रात का होना, दूसरा है ग्लोब पर किसी स्थान की स्थिति निर्धारण करना, दैनिक ज्वार भाटों में समय का अंतर, और चौथा ऑप्शन है ध्रुववर्तों का निर्धारण। तो बताइए दोस्तों इसका क्या सही उत्तर होगा, क्योंकि दोस्तों आजकल इसी प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इसलिए मैंने ये प्रश्न लिया है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ध्रुववर्तों का निर्धारण। ये दोस्तों पृथ्वी की परिक्रमण गति के द्वारा इसका पता किया जाता है, और ये तीनों ऑप्शन घूर्णन गति के हैं। तो सही उत्तर हो गया ध्रुववर्तों का निर्धारण। तीसरा प्रश्न है, पृथ्वी की सूर्य के चारों ओर की गति को कहा जाता है, अर्थात पृथ्वी सूर्य के चारों ओर जो चक्कर लगाती है उस गति को किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है घूर्णन गति, परिक्रमण गति, झुकाव गति या कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा परिक्रमण गति।
अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चार, पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना क्या कहलाता है? दोस्तों इस प्रश्न को ध्यान में रखिएगा, पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना क्या कहलाता है? ऑप्शन है झुकाव, परिक्रमण, घूर्णन या उक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों घूर्णन। पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना कहलाता है घूर्णन कहलाता है। तो दोस्तों प्रश्न संख्या पांच की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या पांच है, पृथ्वी अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा करने में कितना समय लेती है? पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमने में या एक चक्कर पूरा करने में कितना समय लेती है? ऑप्शन है साठ घंटे के लगभग, तीस घंटे के लगभग, चौबीस घंटे के लगभग या बीस घंटे के लगभग। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा चौबीस घंटे के लगभग पृथ्वी अपना एक चक्कर अपने अक्ष पर पूरा करती है। इस बात को ध्यान में रखिएगा। प्रश्न संख्या छह की ओर बढ़ते हैं। पृथ्वी की प्रतिदिन अर्थात दैनिक गति को क्या कहा जाता है? ऑप्शन है प्रदीप्ति, परिक्रमण, घूर्णन या उपयुक्त सभी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पृथ्वी की दैनिक या प्रतिदिन की गति को घूर्णन गति कहा जाता है, जो हमने वीडियो में शुरुआत में बात की थी। प्रश्न संख्या सात है। दोस्तों इस प्रश्न को आप बिल्कुल ध्यान में रखिएगा, काफी बढ़िया प्रश्न है। प्रश्न है, ऋतुओं में परिवर्तन पृथ्वी की किस गति के कारण होता है? मित्रों बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण। घूर्णन गति के कारण, परिक्रमण गति के कारण, गुरुत्वाकर्षण के कारण या उपयुक्त सभी गतियों के कारण। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? तो इसका सही उत्तर होगा, जी हाँ आपने सही सोचा, परिक्रमण गति के कारण ऋतुओं में परिवर्तन होता है। दोस्तों इस प्रश्न को बिल्कुल आप ध्यान में रखिएगा, यह प्रश्न आ सकता है। तो अगले प्रश्न की बात करते हैं, प्रश्न संख्या आठ, सूर्य की सीधी किरणें विषुवत वृत्त पर किस दिन पड़ती है? अर्थात सूर्य की सीधी किरणें विषुवत वृत्त पर किस दिन पड़ती है? ऑप्शन है इक्कीस मार्च में इक्कीस जून को, तेईस सितंबर में बाईस दिसंबर को, इक्कीस मार्च में तेईस सितंबर को या इक्कीस जून में बाईस दिसंबर को। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा इक्कीस मार्च व तेईस सितंबर को सूर्य की सीधी किरणें विषुवत पर पड़ती है। तो और प्रश्न संख्या नौ है, पृथ्वी अपने अक्ष पर कितने डिग्री झुकी हुई है? ऑप्शन है साढ़े छियासठ डिग्री, साढ़े तेईस डिग्री, एक सौ अस्सी डिग्री या जीरो डिग्री। दो, दोस्तों सभी को पता है कि साढ़े तेईस डिग्री पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी हुई है। और दोस्तों आखिरी प्रश्न की बात करते हैं जो भी अपने आप में काफी महत्वपूर्ण है। पृथ्वी अपने परिभ्रमण का एक चक्र कितने समय में पूरा करती है? तो दोस्तों पहले इस शब्द को आप समझ लीजिए, परीक्षा में अगर आ जाए तो परिभ्रमण, परिभ्रमण का मतलब है वार्षिक गति पृथ्वी की। तो पृथ्वी अपना परिभ्रमण का एक चक्कर या अपनी वार्षिक गति कितने समय में पूरा करती है? ऑप्शन है तेईस घंटे बावन मिनट और चार पॉइंट नाइन सेकेंड, या तेईस घंटे चौपन मिनट चार पॉइंट नाइन सेकेंड और तेईस घंटे छप्पन मिनट चार पॉइंट नाइन सेकेंड या चौबीस घंटे एक मिनट चार पॉइंट नाइन सेकेंड। तो इसका सही उत्तर क्या होगा दोस्तों? तो इस बात को आप ध्यान रखिए, पृथ्वी अपना परिभ्रमण का एक चक्कर तेईस घंटे छप्पन मिनट और चार पॉइंट नाइन सेकेंड में पूरा करती है। तो दोस्तों कैसे लगे प्रश्न आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और इसी प्रकार के आप प्रश्न और चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। धन्यवाद।